हमारे मन में जब भी किसी चीज़ को पाने की इच्छा हो, फिर वो चाहे एग्ज़ाम में सफलता हो या जॉब हो या एक अच्छा रिलेशनशिप हो या फाइनेंशियली बेटरमेंट इम्प्रूवमेंट हो, प्रमोशन हो, हमारे बच्चों की सक्सेस हो, कुछ भी हो, भले कुछ भी हो, वो चीज़ें हमें आसानी से मिल सकती हैं, पर हम ही जाने अनजाने में उस रास्ते में एक बाधा खड़ी कर लेते हैं। और आज हम समझें कि वो बाधा क्या है और वो बाधा आखिर खड़ी कैसे हो जाती है। आज हम एक शब्द देखेंगे, अलाइनमेंट। क्योंकि आप सब गाड़ी चलाते हैं तो आपको अलाइनमेंट शब्द से आपको पता है, अगर आपके गाड़ी के जो व्हील्स हैं वो अलाइनमेंट में नहीं है तो गाड़ी इधर उधर भागती है, अलाइनमेंट में नहीं है। हम अलाइनमेंट को एक और अगर तरीके से देखना चाहें तो हम ये देखें कि एक नल है जो फुल स्पीड पे बह रहा है, खुला है नल, फुल स्पीड पे बह रहा है, और आपने उसके नीचे एक बॉटल रखी तो है, पर वो बॉटल नल की सीध में नहीं है। और क्योंकि बॉटल नल की सीध में नहीं है इसलिए होता यह है कि पानी बह के नीचे आ रहा है और बॉटल में तो गिर रहा है, पर काफी सारा पानी साइड में भी जा रहा है, बॉटल में भी गिर रहा है और साइड में भी जा रहा है, क्योंकि अलाइनमेंट पे नहीं है। नल तो ये रहा और ये रहा बॉटल। अगर हम इसको यहाँ ले आते हैं, अब अलाइनमेंट सीध में है, तो वो नल का पानी डायरेक्टली सारा का सारा बॉटल में जाएगा और बॉटल जल्दी भरेगा। पहले भी भरेगा क्योंकि थोड़ा वो साइड में है तो पानी तो गिर ही रहा है बॉटल में, पर उस तेजी से नहीं भरेगा जिस तेजी से वो तब भर सकता है जब सीधे नल के नीचे हो। ये अलाइनमेंट है। हमारी इच्छा तो रही यहाँ और हम खड़े हैं साइड में, कहीं इधर खड़े इधर खड़े, अलाइनमेंट में नहीं है। अपनी इच्छा के साथ हम अलाइंड नहीं है। क्या मतलब हुआ हमारी इच्छा के साथ हम अलाइंड नहीं है? हमारा माइंड यहां से कह रहा है कि मेरी ये इच्छा है और मैं इस चीज को पाना चाहता हूं, इस चीज को पाना चाहती हूं, पर सबकॉन्शियसली हमारे सबकॉन्शियस माइंड में, हमारे माइंड के एक और हिस्से में कुछ और ही चल रहा है, कोई और ही टेप बज रहा है, और उस टेप के बजने की वजह से हम अलाइनमेंट से बाहर हो गए। कैसे हुआ अलाइनमेंट, कैसे होता है और अलाइनमेंट बिगड़ता कैसे? अब हम इस चीज को एक एग्जाम्पल के माध्यम से देखते हैं।
आपको हमको भूख लगती है तो जैसे ही हमारे अंदर वो भूख वाली चीज जगती है, डिजायर फॉर फूड, तुरंत हमारा माइंड जाकर उस फीलिंग में अपने आप ही आ जाता है कि हाँ ठीक है, भूख लग रही है, खाना खा लेते हैं। तो हम या तो रसोई में जाते हैं, खाना बना लेते हैं, खा लेते हैं, या बना पड़ा है उसे खा लेते हैं। दोनों ही काम करने का मन नहीं है तो स्विगी से ऑर्डर कर लेते हैं, वो भी करने का मन नहीं है तो कुछ बाहर जाकर कुछ खाए आते हैं, कुछ ना कुछ कर लेते हैं। पर हमें पता है कि भोजन की इच्छा होते ही इस वक्त भोजन हमारी इच्छा है, हमारी डिज़ायर भोजन है, तो हम बिल्कुल उसके अलाइनमेंट में हैं, क्योंकि हमें पता है कि अगर हमारी इच्छा है तो ये इच्छा आसानी से पूरी हो सकती है। हमें इस बात का कॉन्फिडेंस है तो हम अलाइनमेंट में हैं और हमारे लिए भोजन कभी प्रॉब्लम नहीं बन सकती। पर अब हम कह रहे हैं, है ना, कि हमारी कुछ और इच्छा है। ये तो भोजन का एग्जाम्पल था, हमें पता है भूख लगी, खाना मिल जाएगा, काम खत्म। पर कई हमारी ऐसी इच्छाएं हैं, चाहिए ये, पर हम इधर हैं या उधर हैं, वो चीज़ हमें नहीं मिल सकती। अब हम खाने वाले उदाहरण को ही आगे कंटिन्यू करके देखते हैं। एक भिखारी है, उसको भी भूख लगती है, उसको भूख लगती है, हमको, आपको और हमको अगर हम एक डेढ़ दिन कुछ भी ना खाएं तो हमारी हालत खराब हो जाएगी, इन द सेंस कि हमें बहुत तेज भूख लगेगी और ये क्या हो रहा है, हमको तो खाना चाहिए। किसी कारण से हम नहीं खा पाए, कुछ ऐसा था जिसकी वजह से हमने सोच लिया था फास्ट रखेंगे, हमने कुछ कर लिया था, या हम ऐसी कोई जगह फंस गए जहां हमारे लिए फूड इजीली उस वक्त अवेलेबल नहीं हो पाया, कुछ भी रीज़न हो, हम भूख के टाइम पर भूख तो महसूस करेंगे और हमारे माइंड को ये पता है कि ये तो इजीली हम अचीव कर सकते हैं। अब हम भिखारी का एग्जाम्पल लेते हैं। भिखारी को भूख लगती है, पर वो अब ये रही उसकी इच्छा, मुझे भूख लगी और ये आउट ऑफ अलाइनमेंट है, मुझे नहीं मिल सकता, मुझे मुश्किल से ही मिलेगा, कोई दे दे तो मिल जाएगा, क्या पता कोई दे ही नहीं मुझे कुछ तो नहीं मिलेगा, आउट ऑफ अलाइनमेंट है। इस बात से हमें समझ में आता है अलाइनमेंट, अपनी इच्छा के साथ अलाइनमेंट में रहने का मतलब आपके अंदर एक पर्टिकुलर फीलिंग होनी चाहिए, जो शब्द नहीं है वो एक फीलिंग है। क्या है वो फीलिंग? वो फीलिंग ये है, मुझे भूख लगी और मुझे खाना मिल सकता है। आसान, मतलब मुझे भूख लगी और मुझे खाना मिल सकता है, ये आपका एनर्जी फ्लो होना चाहिए। अब वो इच्छित चीज मिल जाएगी।
पर भिखारी के साथ क्या है, मुझे भूख लगी है पर नहीं मिलेगा, क्या पता मिले नहीं मिले, बहुत अंदर एक स्ट्रगल, एक संघर्ष, एक द्वंद्व चिढ़ा हुआ है। उसने स्वीकार लिया कि भूख तो लगी है पर मिलना तो है नहीं। वो डेढ़ दिन निकाल देगा, दो दिन निकाल देगा बिना खाए, शायद उसको वो इतना भूख का भी एहसास नहीं होगा। आपको और हमको तो टाइम टाइम पर भूख लगेगी, उसको तो हो सकता है डेढ़ दिन तक भूख ही ना लगे, क्योंकि उसका माइंड कन्विंस्ड है कि मिलना तो है ही नहीं। जब हम अलाइनमेंट में रहते हैं तो हम अपनी इच्छा के सीध में रहते हैं, जिसका मतलब है कि समहाउ हमारे अंदर की फीलिंग इतनी स्मूथ है कि हम ये फील करते हैं कि मेरी उस चीज़ की इच्छा और मुझे मिल जाएगी। देखिए, आप और हम कभी भी शब्दों से अपने आप को कभी ये नहीं कहते। जब हमें भूख लगती है तो क्या हम अपने आप को कहते फिरते हैं मुझे भूख लग रही है और मुझे खाना मिल जाएगा? हम कभी नहीं कहते, पर वो फीलिंग हमारे अंदर है, हमें कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है, वो ऑटोमेटिक है, ऑटोमेटिक है। हम अलाइंड है। जब हम अलाइनमेंट में नहीं रहते, जैसे वो भिखारी नहीं है, वो भी एक ऑटोमेटिक फीलिंग है, नहीं मिलेगा, वो भी ऑटोमेटिक है। उसका ऑटोमेटिक फीलिंग उसको वो रिजल्ट देता है, हमारा ऑटोमेटिक फीलिंग हमको ये रिजल्ट देता है। दोनों फीलिंग्स ऑटोमेटिक हैं। भिखारी का वो जो ऑटोमेटिक फीलिंग है कि मुझे भूख लगे तो भी मुझे खाना तो मिलना नहीं है, क्या पता मिलेगा क्या पता नहीं मिलेगा, उसका वो स्ट्रगल जो है, अपन को लगेगा कि वो गरीब है, वो भिखारी है, इसलिए उसके अंदर ये फीलिंग है। नहीं, उस भिखारी की जो फीलिंग है वो किसी भी कारण से, उसने बचपन से यही हालत देखी है, उसकी पहले वाली पीढ़ी ने भी यही देखी है, उससे पहले वाली पीढ़ी ने भी यही देखी है, ये ज़रूर सच हो सकता है। बट ये बात मत भूलिए कि वो भिखारी भी उसी ईश्वर के तत्व को अपने अंदर लेकर घूम रहा है, जैसे आप और हम ले रहे हैं। हम और उस भिखा, हमारे और उस भिखारी के अंदर जो फर्क है वो इतना सा है, उसने बहुत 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 सारी चीजों के लिए मान लिया कि मेरी ये इच्छा पूरी नहीं हो सकती, और यहाँ तक कि उसने इच्छा करनी बंद कर दी। जब उसके लिए भोजन ही एक संघर्ष का मामला है तो वो ये तो नहीं सोचने वाला कि मेरे को घर का मकान मिल जाएगा या मेरे को साइकिल, स्कूटर, गाड़ी, फोर व्हीलर मिल जाएगा, ये सब वो नहीं सोचेगा। वहाँ तक तो उसकी माइंड और उसकी माइंड की इच्छाएँ जाएँगी नहीं, उसके लिए तो ये इमीडिएट नीड पूरी हो जाए। इच्छा कोई सी भी हो, छोटी इच्छा हो, बड़ी इच्छा हो, हमारे अंदर वो फीलिंग होनी चाहिए, मैं इस चीज को चाहता हूं और मुझे मिल सकता है। इस कंफर्टेबल प्लेस में हमें अपने माइंड को ट्रेन करना होगा। इंग्लिश में उसे कहते हैं रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस का मतलब आप ही के अंदर कुछ चीज आपको रोक रही है। I want this and I can get it, बहुत इजी है, आप अलाइनमेंट में हैं। I want this but, मुझे चाहिए तो सही परंतु, ये किंतु परंतु ब्लॉक्स हैं। और वो भिखारी के केस में ये बेसिक चीज है, आपके हमारे केस में कुछ और चीजें हैं, किसी और के केस में वो और चीजें हैं। हर इंसान के लाइफ में जहां उसकी इच्छा और उस इच्छा के साथ किंतु परंतु जुड़ जाए, वहां वो आउट ऑफ अलाइनमेंट हो गया। आउट ऑफ अलाइनमेंट से अलाइनमेंट में अपने माइंड को लाने के बहुत सारे तरीके हैं। सबकॉन्शियसली हमने मान लिया कुछ गलत सलत चीजों को, इसलिए हम आउट ऑफ अलाइनमेंट चले गए। आज हम कॉन्शियसली अपने माइंड को ट्रेन करें तो हम वापस अलाइनमेंट में आ सकते हैं। फिर वो छोटी चीज हो, बड़ी चीज हो, उससे बड़ी चीज हो, हम स्टेप बाय स्टेप अपने माइंड को वहां तक चढ़ाकर बिल्कुल ले जा सकते हैं। और एक बार माइंड कुछ चीजों को स्वीकार ले, उसके बाद वो रुकता नहीं है। ये भी एक बहुत बड़ी सच्चाई है।